कुछ टाइम पहले Instagram ने ज़्यादा तर Creators को एक bonus नाम का feature दिया था जिस bonus की जरिये Instagram Creators भी Instagram से रुपए कमा सकते थे लेकिन वो mostly उन लोगों को मिला था जिनके followers काफी ज़्यादा अच्छे थे और consistency के साथ में वो काम कर रहे थे मतलब अपना original content भी डाले थे और एक consistency के साथ में Instagram पर काम कर रहे थे उन्हीं सारे Creators को bonus का option देखने को मिला था लेकिन फिर पता नहीं Instagram को क्या हो गया था Instagram ने bonus का feature वो हटा दिया था लेकिन अब फिर से Instagram ने एक feature आपको earning के लिए दे दिया है जिस तरह से bonus का option था अब bonus की जगे वही चीज रिप्लेस होकर gift बन गई अब आपको bonus की जगे gift का option देखने को मिलेगा मतलब अब आप Instagram से officially earn कर सकते हो वैसे तो कई सारे sources होते थे लोग sponsorship करते थे या फिर affiliate marketing करते थे promotion करते थे लोगों का लेकिन अब Instagram से यूजर की तरह earning कर सकते हो कैसे earning करनी कैसे setup करना अगर आपको gift का option मिल रहा है तो कहां पर मिलेगा और इसका setup कैसे होना है देखें भाई मैंने तो अपना setup कर लिया है और आपको यहाँ पर proof भी दिखाऊंगा लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना Instagram में gift का setup कैसे करें और उससे earning कैसे कर सकते है तो आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको यह बताने आया हूँ कि आप अपना gift का setup कैसे करोगे आजनिंग कैसे करोगे उसमें क्या-क्या चीजे मांग रहे हैं क्या-क्या eligibility criteria सारा कुछ आज में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो भाई वीडियो को like कर दो चैनल पाने हो तो चैनल को subscribe कर दो चलता हो अपनी mobile के screen पर वहीं पर मैं नहीं तो आपको यह feature नहीं देखनों को मिलेगा साफ मैं मना कर रहा हूं अगर आपका account professional mode पर नहीं ही तो यह feature आपको देखने को नहीं मिलेगा इसलिए पहले आप अपने account को professional mode पर set कर लो फिराल के लिए इस video में मैं आपको यह नहीं बताने वाला हूँ कि professional mode पर कैसे करने प्रोफेशनल मूड कैसे करना यह मैं किसी और वीडियो में बता दूगा अगर आप इंस्टाग्राम पर मैंसेश करके पूछोगे तो वहां पर भी मैं बता दूगा देखे जब आप अपनी प्रोफाइल को ओपन करोगे तो आपको जो आपका बायो होता है नेम अगयरा और इंसाइट मिलेगी मतलब कितने अकाउंट्स आपका अकाउंट्स कर चुका है इंगेज कितने टोटल फूलोवर्स कितने हैं यह सारी चाहिश आपको मिल जाएगे नीचे आप बढ़ोगे तो आपको निव स्टेप्स का ओप्सन मिलेगा अचिवुमेंट्स का मिलेगा सेव्ड रिप्लाई का मिलेगा और नीचे स्क्रॉल करोगे तो एड टूल मिलेगा आप यहां पर आपको एक गिफ्ट का ऑप्सन मिलेगा बहुत से क्रियेटर्स के अकाउंट में ऑप्सन आ चुका है और नहीं आया तो वह भी मैं बताऊंगा लास्ट में कि अगर आपके नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं आप इस वीडियो को पूरा देखे कि कैसे सेट अप करें लाज में मैं बताऊंगा कि कैसे आएगा इसलिए पहले देख लो कि सेट अप क्या से करना है यहां पर गिफ्ट का ओप्सन पहले यह बोनस हुआ करता ताब गिफ्ट हो गया आप इस पक्लिक करना आपको सिंपल देखिए जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको इस तरह से एक इंटर्फेस देखनीוצ मिलेगा जहां पर इस्टेट पर इलजील शो होग घे .... हो सकते फिर आपको next setup मिलेगा start earning from gifts मिलेगा allow gifts on rails मिलेगा तो जहाँ पर लिखा हुआ start earning from gifts यहाँ पर आपको okay करना है देखिए मैंने यहाँ पर पहले eligibility देख लिए अपनी आप यहाँ पर क्या करना है start earning पर करना है तो आपको यहाँ पर क्या देखनों को मिलेगा earn money when you receive gifts on rail मतलब आपका setup करने के लिए बोला है क्या मांग रहा है keep being your creative self get support from your audience earn from instagram नीचे continue का option है आपको continue पर click करना है दोस्तों आप जैसे continue पर दोस्तों click करोगे तो आपको इस तरह से एक interface देखनों को मिलेगा जिसमें बताया गया है setup payout account let's start with basics आपको legal first name लिखना है legal surname लिखना है date of birth लिखनी country लिखनी मतलब जो आपका legal name है जो documents वगयरा पर पढ़ते हैं आपको वो name लिखना है जब आप फिल कर लोगे तो आपको next का option देखने को मिलेगा उस पर click करना है जैसे आप next के option पर click करोगे आपको एक दूसरा step देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको country चूज करनी है आप country अपने according चूज कर लोगे जहाँ पर पर प्रेर हो इंदिया पाकिस्तान बांगलादे मिलेगा individual और sole proprietor पर click कर देना आपको आप जैसे इस पर click कर दोगे आपको next option देखने को मिलेगा आप next के option पर दोस्तों click कर दोगे जैसे आप next के option पर click कर तो आपको एक next step देखने को सामने मिल जाएगा अब यहाँ पर आपको क्या setup करना है देखिए आपका जो legal name पहला आ वो आ चुका date of birth आ चुका अब आपको primary address डालना है town और city डालनी है आपको country या फिर रीजन डालना है जहां पर प्रदेश का नाम बोल सकता है state का नाम आपको post code डालना है zip code या फिर पिन code सेम चीज़ होती mobile number email address डालना है permanent account number डालना है VAT या GST registration number डालना है देखिए अगर आपके पास permanent account number नहीं तो आपको इसमें need पड़ेगी अगर आपका नहीं तो आपको बनवाना पड़ेगा कि permanent account number एक टेक्स info के लिए लगता है तो आपको डालना ही पड़ेगी फिर उसके बाद मांगा गया GST number यह optional है अगर आपके पास GST number है तो डाल दीजिए अगर नही आप यहां पर पूछा गया है choose how you would like to get paid मतलब पूछा जा रहा है कि कौन से option से आप payment लेना चाहते हो तो यहां पर bank transfer है bank transfer में बोला गया आजना minimum of only $25 USD and get paid in your local currency it will take 2-3 days for the money to reach your account once in मतलब आपको कम से कम $25 चाहिए और 2-3 दिन में यह transfer हो पाएगा then wire transfer wire transfer में कम से कम $100 होना चाहिए फिर link you paypal account है तो मुझे bank transfer सबसे आदा easy लग रहा है मैं वही click करता हूं bank transfer में choose करता हूं मैं भी आपको suggestion दूँगा कि आप bank transfer ही choose करो तो यहां पर मैं bank transfer choose कर लेता हूं उसके बाद में step आगे बढ़ाता हूं फिर आपको यहां पर देखिए option 1 मिल ला होगा link payout method जब आप bank transfer पर ok कर दोगे तो link payout method पर click करना है आप यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा bank country जो की automatic choose हो जाएगी जो आपने पहले चूश के bank account currency automatic choose हो जाएगी आपको legal first name जो आपका bank में पढ़ा वो डालना है middle name डालना है legal surname डालना है FSC code डालना है bank account number डालना है यह सारी चीज़े आपको इसमें डालना है इसके बाद आपको link payout method पर click करना है तो यह मैं सारी चीज़े फिल कर लेता उसके बाद आगे का step आपको दिखाता हूं दोस्तों यह सारी चीज़े मैंने फिल कर ले link payout method पर click कर देया अब आगे का next option जो last बच्चा है setup वो करने के लिए बोला जाएगा तो मैं उसे भी complete करूँगा देखे आगे का जो step आ रहा है वो text verification कर करना ही होगा otherwise account नहीं setup हो पाएगा तो text info के लिए क्या करना होगा add text info पर आपको click करना होगा जब आप add text info पर click करोगे तो एक setup देखने को मिलेगा form की तरह उसको आपको fill करना होगा पूरा तो यहां पर वो form आ चुका है मैं अभी fill करता हूं देखे यहां पर आपको सबसे पहले text would like to receive the following information about actor mohit पाने मतलब आपका username आ जाएगा और यह allow करने को बूलेगा अगर आपका allow नहीं तो यहां पर allow कर देना है फिर आपका form यहां पर open हो जाएगा अब आपको अपने text info form को complete करना है देखे यहां पर लिखा है text information get started what is your text classification मैंने पहले individual fill किया तो यहां पर पहले से फिलो करा चुका है आपको अगर बदलना है तो वापस जाकर सेटम में बदल सकते हो फिर पूछ रहा है यूए यूए सिटिजन यूएस पर्मानेंट रेजिडेंट ग्रीन कार्ड होल्डर और यूएस रेजिडेंट एलियन मतलब पूछा जा रहा है कि आप अगर आप इंडियन और पर्संट रेजिविंग पेमेंट ओन बिहाफ और पर्संट और एज अ फ्लो थू एंटिटी मतलब आपका जो अकाउंट ओल्डर उसके एजेंट के तोर पर यहां पर आयो सेटप करने या फिर आप खुद में रिया लो आप किसी और का पैसा लेना Need करना चाहदे तो आपको 9 फिर आपको एक और टेक्स इंफrमेशन देखनब पर मिलेगी हाँ पर आपका फुल ने म कंट्री ओफ मिलेट है जो बहुती तो आपको इंडिया में प strengthen बोड़ने impacto कर लो जहां पर रहो आपने पहले से इस सेटप्ट लिए उसको आपको सेलेक्ट कर लेंआ एप यहां पर यहां पर कोई to भी टेन नंबर नहीं यहां फिर अंनियोत आपको ऊपर वाले में टिक कर देना है और उसके बाद आपको next कर देना संपल आपको उपर आले में टिक करके आपको next करना है तो यहाँ पर मैं click कर लेता हूं उसके बाद आगे का setup आपको दिखाता हूं मैंने click कर लिए आप यहाँ पर बोला है interior address तो आपको address में क्या-क्या बोल रहा है country, address line, address line 2, optional, city यह सारी चीज आपको fill कर लेना इसके बार next पर click करना है आप जैसे next पर click करोगे add your mailing address बोला है आपका address आ चुका जहाँ पर mailing address आप एक बार address को confirm कर लिए अगर आप इस पर ही mail लेना चाहिए तो यह रखो otherwise आप change कर सकते हो तो आपको next पर फिर ok करना है जैसे आप next पर ok करोग आगे का setup यह मांगेगा करने के लिए आप क्या बोला provide additional details relating to your service अपनी service से related इनको additional information देने पूछा दार location of where service are or will be physically performed मतलब आप US में 0% service दे रहे हो physical या फिर 100% दे रहे हो या फिर service will be physically performed inside and outside of United States मतलब क्या आप US के अंदर 0% physical service दे रहे हो या फिर 100% दे रहे हो या फिर US के अंदर भी दे रहे हो आपको इसके बार next पर simple click करना जैसे आप next पर क्लिक करोगे आगे का प्रोसेस आपका start हो जाएगा तो यह पर मैं next पर क्लिक करके सारी चीज़े आगे बढ़ता हूं अब यहां पर review and submit का option आएगा मतलब जो आपने text information दी है यहां पर आपको एक form पूरा देखने को मिलेगा जो जो आपने text information दी है आपको इसको पूरी तरह से review कर लेना बहुत ही अच्छे से क्योंकि text information है आपका text वगेरा सब इसी पर depend होता है आपको पूरा review कर लेना है जब आप review कर लोगे तब आपको submit form पर click कर देना है मैंने य पूरी देखने को मिलेगी जो जो आपने यहां पर फुल किया यह text information is complete पूर रहा है अब आपको नीचे done का option देखने को मिलेगा done कर देना है आपकी text verification हो चुकी है जैसे आपके text verification हो चुकी है आपके सारे steps यहां पर complete हो चुकी है लेकिन इसके बाद आपको क्या करना यह ध कर देना है अब यहां पर आप देख सकते हो eligible allowed gifts और approximate earning यहां पर जो आपकी earning आएगे वह यहां पर आपको 100 हो जाएगी यहां पर आप देखे करिए जितनी भी earning आएगी ऊपर देखे dollar 0.00 लिका फिराल के लिए मैंने तो अभी setup किया है तो अभी कोई भी earning नहीं लेकिन जैस में option देखने को नहीं मिला है तो दो तरह की चीज़ें हो सकती जिससे आपको option देखने को नहीं मिला है पहली चीज जो मैंने starting में बताया था कि आपका account professional mood पर नहीं है तो सबसे पहले आपको जाकर professional mood पर account को करना वो सारी चीज़े settings से हो जाएगी बहुत easy method है आप कर लोग है तो मुझे नहीं लग रहा कि हजार दोजार पांच हजार दस हजार फोलोवर्स पर होगा जैसा कि आपने साथ मेरा account notice कि होगा कि मेरे हजार से भी कम followers हैं और वियूस भी हजार वगेरा नहीं आती है मुश्किल से हजार दोजार या फिर 100 200 500 रह जाती है लेकिन मैं consistency के पास ज्यादा followers हैं या कम followers हैं ज्यादा views आ रही है आप consistency के साथ में काम कर जो और अपना original content डाल लो तो आपको यह option देखनों को बहुत ही जल्दी मिल जाएगा फिरहाल के लिए अभी तो मेरे पास followers का में लेकिन आप लोगों का support बना रहा है तो followers भी काफी अच्छ हो जा है आप किया है आप कर ले पास जाप है आप चार आप जाप कर यादा व्यादा आपा का में जापको आपको यह हैं गया कर आपको अबढ़। झाल आपको यहुञ़ब को बहुआ आपको यह चावर।